नमस्कार, kaise hain aap sab? Aapka bahut bahut swagat hai aapke apne YouTube channel morning gardening plants mein. Aaj hum baat karenge tulsi plant ke baare mein. Tulsi ko yadi ghar mein laga rahe hain to किन किन baton ka dhyan avashya hi rakhna chahie. To Hindu dharm mein tulsi ka paudha pavitra, pujaniya aur labhkari maana gaya hai. Shastron ke alawa Ayurved mein bhi iska istemal kiya jata hai aur Tulsi hamare liye dharmik aur vaigyanik donon hi drishti se kaafi mahatvapurn hai. Manyata hai agar tulsi ka paudha ghar mein lagate hain to sukh samriddhi aati hai aur kai bimariyon se hamen chhutkara milta hai. To tulsi ke baare mein aaj hum khas baatein janenge.
Tulsi ke paudhe
Paudhe ke baare mein aisi manyata hai ki tulsi ke patton ko Ganga jal ke sath mrit vyakti ke munh mein rakhne se swarg ki prapti hoti hai aur aisa karne se vyakti ki aatma ko shanti milti hai. Har roz tulsi ke paudhe mein jal dalna chahie. Niyamit roop se aisa karne se sabhi paap mit jaate hain. Manyata hai agar tulsi ke paudhe ki rozana puja ki jaye to Yamraj us ghar mein pravesh nahin kar paate hain. Sukh samriddhi hamesha hi us ghar mein bani rehti hai. Kabhi bhi apavitra haathon, ravivar, chandra grahan, Ekadashi ke din tulsi ka patta nahin todna chahie. Aisa karne se mata kupit ho jaati hain aur bina zarurat ke patta todne se mata naraz ho jaati hain. Tulsi aur Ganga jal ko kabhi basi nahin maana jata hai. In donon cheezon ka istemal puja mein kiya jata hai. Manyata hai इन चीज़ों के बिना आपकी पूजा हमेशा ही अधूरी रहती है। तो पूजा अर्चना में tulsi का प्रयोग अवश्य करें। भगवान विष्णु की पूजा tulsi के बिना हमेशा अधूरी रहती है। ज़्यादातर देवी देवताओं के आगे tulsi का भोग लगाकर ही अगर पूजा करेंगे तभी उनकी पूजा जो है वो सफल होती है। Tulsi के पौधे को नियमित रूप से जल देना चाहिए। यदि आप काफ़ी समय के लिए बाहर जा रहे हैं, चार पाँच दिन के लिए, तो ऐसी व्यवस्था करके जाएं ताकि पौधे में नियमित रूप से जल मिलता रहे। धर्म पुस्तकों के अनुसार tulsi की पूजा रोज की जानी चाहिए। रोज़ tulsi के पौधे में जल देने से लाभ होता है। वहीं शाम के समय tulsi के पौधे में दीपक लगाना भी आवश्यक होता है। सुबह जब अ, सवेरा नहीं होता है और शाम को जब सूर्य अस्त हो जाता है, सूर्य उदय और सूर्य अस्त के पश्चात आपको tulsi में दीपक लगाना अवश्य चाहिए। ऐसे करने से माँ tulsi की कृपा आप पर बरसती है और माता रानी महालक्ष्मी प्रसन्न होती है। घर में tulsi के पौधे की रोजाना पूजा अर्चना करने से नकारात्मकता ऊर्जा जो है वो आपके आसपास नहीं रहती है, नेगेटिव एनर्जी का खात्मा होता है, वास्तु दोष भी खत्म हो जाता है उस परिवार में। परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार पाने के लिए भी आप tulsi का पौधा अवश्य लगाएं, उनकी पूजा अर्चना ज़रूर करें। दरअसल पूजन आराधना के लिए, पूजा अर्चना के लिए tulsi हम रोज़ तोड़ते हैं, लेकिन tulsi को तोड़ते समय भी कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। Tulsi को तोड़ते समय अगर आप अपवित्र हैं तो tulsi को नहीं तोड़ें।
और एकादशी रविवार चंद्र ग्रहण के दिन तुलसी के आसपास नहीं जाना चाहिए और उस दिन ना ही तुलसी तोड़नी चाहिए। और रविवार चंद्र ग्रहण और इन दिन एकादशी के दिन तुलसी की पूजा अर्चना भी नहीं की जाती है। ऐसा करने से दोष लगता है और आपको काफ़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है।
Tulsi ka paudha वास्तु दोष को दूर करने वाला होता है यदि उसे सही दिशा में लगा लिया जाए तो यहाँ पर सही दिशा का चुनाव करना आवश्यक होता है। Tulsi ke paudhe को उत्तर पूर्व कोने में लगाने से शुभ परिणाम देखने को मिलते हैं। Tulsi ka paudha सीधा ज़मीन में नहीं लगाना चाहिए, उसे ज़मीन से कुछ ऊंचाई पर लगाना चाहिए। आप चाहें तो इसे गमले में भी लगा सकते हैं। कभी भी दक्षिणी भाग में तुलसी के पौधे को नहीं लगाना चाहिए, ऐसा करने से दोष उत्पन्न होता है। दांतों से भी तुलसी का पत्ता जो है वो चबाना नहीं चाहिए, उसे सदैव निगलना चाहिए। इसके पीछे वैज्ञानिक कारण यह है कि तुलसी के पत्ते को चबाने से दांत खराब हो जाते हैं क्योंकि पत्तों में पारा अधिक होता है। Tulsi ke paudhe के साथ ही यदि केले का पेड़ लगा दिया जाए तो और भी उचित परिणाम देखने को मिलते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु का निवास स्थान होता है केले के पेड़ में और ऐसा माना जाता है कि तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी का निवास स्थान होता है। इन दोनों को एक साथ लगा देने से, इन पौधों को एक साथ लगा देने से आपके साथ हमेशा अच्छे कार्य होते हैं, शुभ परिणाम हर क्षेत्र से आपको मिलते हैं, बहुत ही उत्तम परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। तो कोशिश कीजिए कि ज़्यादा ज़्यादा हो सके तो आप इन्हें एक साथ लगाने की कोशिश करें। और भगवान विष्णु की पूजा भी तुलसी के पत्तों के बगैर अधूरी ही मानी जाती है। तो तुलसी का जब तक भोग उन्हें नहीं लगता है, उनकी पूजा अर्चना कभी भी पूरी नहीं होती है। तो ये थी तुलसी से जुड़ी कुछ खास बातें। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कमेंट सेक्शन में बताएं वीडियो कैसी लगी। वीडियो पूरी देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।